Today we are going to study NCERT class third EVS chapter number thirteen sharing our feelings. बच्चों, जब भी हम घर आते हैं, हम कितने एक्साइटेड होते हैं अपने दिन भर की सारी घटनाओं के बारे में अपने मम्मी पापा को बताने के लिए। वैसे ही हम पढ़ने वाले हैं एक लड़की के बारे में इस चैप्टर में, जिसका नाम है सीमा। सीमा जब अपने घर आती है तो उसके घर में भी ऐसे दो लोग होते हैं जिसे वो अपने दिन भर की सारी खबरों के बारे में बताने के लिए एकदम एक्साइटेड रहती है। They enjoy listening to Seema's tales. The first person is my nani. Seema के बारे में हर बात सुनने के लिए हमेशा तैयार रहती है उसकी नानी। She is always anxious to listen to me. She waits for me to return from school. नानी हमेशा वेट करती रहती है कि कब मैं स्कूल से वापस आऊंगी। She is quite old and often has back pain. नानी बहुत ही बुजुर्ग हो चली हैं और उन्हें हमेशा पीठ में दर्द की शिकायत रहती है। She can not सी और हियर वेल. नानी को ठीक से दिखाई नहीं देता और वो थोड़ा कम सुनती है। Every day in the morning papa reads the newspaper aloud to her. रोज सुबह पापा उन्हें अखबार को पढ़कर सुनाते हैं। She does the rest of her work herself. पर बाकी सब काम वो खुद ही करती हैं। If someone tries to help her she gets very upset. अगर कोई उनकी मदद करने की कोशिश करता है तो वो बहुत दुखी भी हो जाती है। Though she can not see properly she is very fond of cutting vegetables. हालांकि उन्हें ठीक से दिखाई नहीं देता, लेकिन उन्हें सब्जियां काटना बहुत अच्छा लगता है। और वैसे ही दूसरे हैं रवि भैया। रवि भैया सीमा के मम्मी पापा को भैया भाभी बुलाते हैं। रवि भैया बहुत ही प्यारे भैया हैं और वो सीमा को कभी भी मना नहीं करते बातें करने के लिए। रवि भैया कॉलेज में पढ़ाते हैं और उनके बहुत सारे स्टूडेंट्स उनके घर में ट्यूशन भी पढ़ने आते हैं। उन्हें म्यूजिक सुनना और नाटक में हिस्सा लेना का बहुत शौक है। रवि भैया का गुड सेंस ऑफ ह्यूमर है, मतलब वो बहुत ही मजाकिया भी हैं और हमें हमेशा हंसाते भी हैं। रवि भैया जब भी चलते हैं तो हमेशा अपने साथ एक व्हाइट स्टिक को लेकर चलते हैं, क्योंकि रवि भैया को दिखाई नहीं देता। He is blind. Looking at him moving around in the house, no one can say that he can not see. पूरे घर में उन्हें घूमता हुआ देखकर कोई बोल ही नहीं सकता कि उन्हें दिखाई नहीं देता। He likes to do all his work himself. Ravi भैया को भी अपना सारा काम खुद ही करने में अच्छा लगता है। If someone tries to help him against his wish, he gets angry. अगर रवि भैया को भी उनकी मर्जी के खिलाफ कोई उन्हें मदद करने की कोशिश करता है तो उन्हें भी बहुत गुस्सा आ जाता है। Some of भैया students take books from him and return them after recording them. Ravi भैया लिसन्स टू these tapes. भैया के कुछ स्टूडेंट्स उनकी बुक ले जाकर आवाज की रिकॉर्डिंग करते हुए बुक्स को पढ़ते रहते हैं। भैया फिर उन्हीं रिकॉर्डिंग को सुनते हैं और, और इसी तरह उनकी बुक की भी पढ़ाई हो जाती है। रवि भैया के पास और भी बहुत सारी किताबें हैं। उनमें से कुछ किताबों के पेजेस बहुत ही थिक हैं और उनमें रेज्ड डॉट्स बने हुए हैं। रवि भैया उन किताबों को अपनी उंगलियों से छू छू कर पढ़ते हैं। जैसे कि आप देख रहे हो इस फ़ोटो में रवि भैया छू छू के उन किताबों को पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और इन किताबों के पेजेस में रेज्ड डॉट्स यानी कि उभरे हुए डॉट डॉट स्ट्रक्चर हैं। भैया को तंग करने के लिए कभी कभी मैं उनके स्टिक रखने की जगह को चेंज कर दिया करती हूँ, लेकिन फिर भी भैया कभी भी मुझसे गुस्सा नहीं होते, क्योंकि मैं उनकी फेवरेट सिस्टर सीमा हूँ। I had hardly reached the door that भैया spoke up. Seema, you seem to be very happy today. मैं तो आज दरवाजे तक पहुँची ही नहीं थी, लेकिन फिर भी भैया ने मुझे दूर से ही पहचान लिया और कहा, सीमा, आज तुम बहुत खुश लग रही हो। भैया ना सिर्फ़ मुझे, लेकिन घर के हर एक सदस्य को बहुत ही आसानी से सिर्फ़ उनकी आवाज़ सुनकर ही पहचान लेते हैं। और यहाँ तक कि वो ये भी बोल सकते हैं कि हम खुश हैं या दुखी हैं। भैया finally I am in the football team. I shared my news with him. He patted me and said lovingly, from today you are my football coach. मैं अपने स्कूल में एक फुटबॉल कोच बन गई थी और इसी खुशी की खबर को मैंने भैया को बहुत ही खुशी के साथ सुनाया। भैया ने मुझे शाबाशी दी और ये कहा कि अब से तुम ही मुझे फुटबॉल सिखाना। Seema's father read the newspaper aloud to her nani. How do you help old people? I help old people when I get a chance. I help my grandfather in searching his spectacles. हम अपने दादा दादी को उनके चश्मे ढूँढने में मदद करते हैं और कभी कभी उनके साथ इवनिंग वॉक पे भी जाते हैं। What kind of problems do people have in old age? बुज़ुर्ग हो जाने पर अक्सर लोगों को बहुत सारी शारीरिक समस्याएँ होती हैं, जैसे उन्हें अच्छे से दिखाई नहीं देता, काफ़ी लोगों को ठीक से सुनाई भी नहीं देता, वो ठीक से खाना भी नहीं खा पाते क्योंकि उनके दांत कमज़ोर हो जाते हैं और कई सारे लोगों को घुटनों में और कमर में दर्द भी होता है। How does Ravi भैया come to know so many things without seeing? Ravi भैया को बिना देखे ही इतनी सारी चीजें कैसे पता चल जाती है? रवि भैया comes to know so many things by hearing, क्योंकि ब्लाइंड लोगों की सुनने की शक्ति बहुत ही तेज होती है। They have a very strong sense of hearing, इसलिए वो सुनकर ही हर चीज का पता लगा लेते हैं। Have you ever needed a stick? When? Stick की जरूरत हमें वैसे तो कभी नहीं पड़ती, लेकिन जब भी हम किसी पहाड़ी पर जाते हैं या हिल स्टेशन पर जाते हैं तब हम स्टिक के जरिए बड़ी ही आसानी से चढ़ाई चढ़ सकते हैं। Can you think when you may need a stick? तो जैसे कि हम मैंने बोला, whenever we get fracture और स्प्रेन, जब भी हमारे पैर में मोच आ जाए या फिर when we have to climb a rock और अ माउंटेन, ऐसी हालत में हमारे लिए स्टिक बहुत ही लाभदायक होती है। How do we help those people who can not see? जिन लोगों को दिखाई नहीं देता हम उनकी मदद कैसे कर सकते हैं? शायद हम उन्हें बस में अपनी सीट को ऑफर करके उन्हें मदद कर सकते हैं, या फिर उन्हें सीढ़ी चढ़ने में मदद कर सकते हैं, या फिर उन्हें अखबार को पढ़ने में मदद कर सकते हैं। नेक्स्ट हम खेलेंगे ब्लाइंड फोल्ड का एक गेम। ब्लाइंड फोल्ड का गेम वो होता है जिसमें हमें अपनी आँखों पर पट्टी बांधकर अपने दोस्तों को सिर्फ छूकर ही पहचानना होता है कि वो कौन है।
उसी तरीके का एक गेम आपको अपने भी फ्रेंड्स के साथ पता करना है और उसके बाद इन सारे प्रश्नों के उत्तर देने हैं। How many children could recognise the others by touching them? तो आंखों में पट्टी बांधकर हम सिर्फ छू कर शायद सिर्फ एक या दो लोगों को ही पहचान सकते हैं। How many children could recognise the other children by only hearing them? अपनी आंखों पर पट्टी बांधकर सिर्फ दूसरों की आवाज सुनकर हम कितने लोगों को पहचान सकते हैं? तो ज्यादा से ज्यादा पांच या छह लोगों तक ही हम पहचान सकते हैं। Which was easier of two? इन दोनों में कौन सा आसान था अपने दोस्तों को पहचानने के लिए? तो हम जब किसी को सुनते हैं तभी हम उसे अच्छी तरीके से पहचान सकते हैं। Touch and tell how many teeth are there in your mouth. Which students in the class have maximum number of teeth? How many things can you recognize by only touching? हम छूकर कपड़े, कांच के बर्तन, स्टील के बर्तन, फूल, क्ले या फिर किसी भी चीज को पहचान सकते हैं। मतलब ऐसी चीज जिनमें जान नहीं होती, हम उन्हें उनकी शेप से छूकर पहचान सकते हैं। लेकिन अगर हमें अपने दोस्तों को या फिर इंसानों को छूकर पहचानना हो तो सिर्फ छूकर नहीं, उनकी आवाज़ भी सुननी होती है, तभी हम उनकी आवाज़ को सुनकर उन्हें पहचानते हैं। उसी तरह जिन लोगों को दिखाई नहीं देता उन्हें भी एक स्पेशल तरीके की बुक को छूकर ही पढ़ना होता है। There is a special way of reading and writing for people who can not see, और उसे कहते हैं Braille script. It is written on a thick paper by making a row of raised points और dots with a pointed tool. Braille script को एक मोटे से पेपर पे उभरे हुए डॉट्स के रोज को बना बना कर बनाया जाता है और इन्हीं रेज्ड डॉट्स को जब ब्लाइंड पीपल छूते हैं तभी उन्हें अक्षरों का पता चलता है और वो इस बुक में लिखी गई चीजों को समझ पाते हैं। Let us learn about Braille. Ravi भैया भी इसी तरीके की ब्रेल स्क्रिप्ट में लिखी हुई बुक को पढ़ रहे थे। How were these books made? Who first thought of these books? चलिए उसके बारे में और ज्यादा पता करते हैं। लुइस ब्रेल नाम के एक छोटे से बच्चे थे जो फ्रांस में रहते थे। जब वो तीन साल के थे तब अपने पापा के टूल्स के साथ खेल रहे थे और खेल खेल में अचानक एक नुकीली पॉइंटेड टूल से चोट लगकर उनकी आंखें खराब हो गई। He lost his eyesight. He had keen interest in studies, लेकिन उन्हें पढ़ाई लिखाई का बहुत शौक था। He did not give up. Louis Braille ने हार नहीं मानी। He kept thinking of different ways to read and write. Louis Braille ने पढ़ाई लिखाई करने के अलग अलग तरीके सोचने लगे। Finally he found a way, और आखिरकार उन्हें एक तरीका मिल ही गया। Reading by touching and feeling, छूकर और फील करके पढ़ना। This way of reading later came to be known as the Braille script.
और उसी तरीके की लिखाई को आज के दिन में ब्रेल स्क्रिप्ट कहा जाता है, क्योंकि इस तरीके की लिखाई लुइस ब्रेल ने ही तैयार की थी। आज इस तरीके के स्क्रिप्ट में बहुत सारी किताबें बनाई जाती हैं और यहाँ तक कि कंप्यूटर्स के कीबोर्ड में भी उसका इस्तेमाल किया जाता है, ताकि ब्लाइंड पीपल भी कंप्यूटर्स के कीज को छू छू के वन टू थ्री फोर या ए बी सी डी को अच्छी तरीके से पहचान सके और पढ़ सके। Because these dots are raised, they can be read by running the fingers on them. क्योंकि ये पॉइंट्स थोड़े से उभरे हुए होते हैं, इसीलिए इन्हें छू कर समझना बहुत ही आसान होता है और ब्लाइंड पीपल बड़े ही आसानी से पढ़ सकते हैं। This script is based on six points. Braille script छह पॉइंट पर आधारित होता है। The Braille script has undergone many changes these days. आज के दिन में ब्रेल स्क्रिप्ट में बहुत सारे चेंजेस हुए हैं, लेकिन फिर भी ब्लाइंड लोगों के पढ़ाई लिखाई करने के लिए ये बहुत ही आसान तरीका हो गया है, जिससे वो आजकल कंप्यूटर्स, बुक्स और हर एक चीज़ को आसानी से पहचान भी लेते हैं। तो है ना उनके लिए कितनी अच्छी सी चीज़। तो इसी के साथ हम खत्म करते हैं।